प्रिय छात्रों नमस्कार। NCERT गणित कक्षा दसवीं में आपका स्वागत है। आज हम लोग प्रश्नावली 7.3 में ही प्रश्न क्रमांक 5 हल करेंगे। तो आइए सबसे पहले हम प्रश्न पढ़ लेते हैं। इसमें उन्होंने बताया है कि कक्षा 9 में आपने पढ़ा है अध्याय 9 उदाहरण 3 कि किसी त्रिभुज की एक मध्यिका उसे बराबर क्षेत्रफलों वाले दो त्रिभुजों में विभाजित करती है। उस त्रिभुज के लिए, त्रिभुज एबीसी के लिए इस परिणाम का सत्यापन कीजिए। और यहाँ पे कुछ शीट्स दिए गए हैं ए बी सी, और इनमें लिखा गया चार माइनस छः, तीन माइनस दो और पाँच दो। तो ये शीर्ष दिए गए हैं और उन्होंने कहा है कि आप ये बताइए कि मध्यिका जो है वो किसी भी त्रिभुज की मध्यिका है उसके क्षेत्रफलों को बराबर भागों में बांटती है। जो बड़ा त्रिभुज है उसके क्षेत्रफल को दो बराबर भागों में बांट देती है। तो इसके लिए हम चित्र के माध्यम से इसे भी समझेंगे और बड़ा ही सिंपल है, चलिए करते हैं। इसके लिए मान लेते हैं कि ये एक त्रिभुज एबीसी है, तो हमने यहाँ पे नाम दे दिया ए बी सी, ये एक त्रिभुज है ए बी सी। अब इस त्रिभुज में हमने जो निर्देशांक दिए हैं वो लिख लिए हैं, जैसे चार माइनस छः, तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं चार माइनस छः। बी के निर्देशांक दिए गए हैं तीन माइनस दो, तो हम यहाँ पे लिखेंगे तीन माइनस दो, ये देखिए इस तरीके से। और सी के निर्देशांक दिए गए हैं पाँच दो, तो हमने यहाँ पे लिख दिए पाँच और दो। अब यहाँ पे प्रश्न में बात की हुई है मध्यिका की, ये देखिए त्रिभुज की एक मध्यिका, तो मध्यिका क्या कहलाती है, जो मध्य बिंदु और शीर्ष से मिली होती है। तो मान लेते हैं बीसी का एक मध्य बिंदु कोई है डी, यहाँ पे हमने मान लिया कि एक मध्य बिंदु है डी, तो यदि डी को ए से मिला दिया जाए तो ये मध्यिका कहलाती है इस तरीके से। अब यदि हम देखें तो हमें बिंदु डी के निर्देशांक पता चल जाए यदि, तो हम इस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे और इस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे और देखेंगे कि इस बराबर होता है कि नहीं। यदि ये बराबर है तो बात सही है कि मध्यिका बड़े त्रिभुज के क्षेत्रफल को दो बराबर भागों में बांट देती है। तो चलिए सबसे पहले हम बिंदु डी के निर्देशांक ज्ञात करेंगे। तो बिंदु डी के निर्देशांक किस तरीके से ज्ञात कर सकते हैं, तो उसके लिए हमें एक फॉर्मूला पता है कि मध्य बिंदु यदि है तो ये और ये जोड़ दो, यानी x one plus x two बटे दो और y one plus y two बटे दो। तो यहाँ से ये निर्देशांक पता चल जाएंगे। तो इस त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल लेंगे और इस त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल लेंगे और देखेंगे कि दोनों बराबर हैं कि नहीं। तो चलिए सबसे पहले कुछ भाषा लिख लेते हैं। तो इस तरीके से हमने लिख लिया है कि हमें ए बी सी दिया ही गया था कि ए बी सी है, तो त्रिभुज ए बी सी में ए इतना है, बी इतना है और सी इतना है, ये निर्देशांक हमने लिख लिए। अब इसके बाद हम बिंदु डी के निर्देशांक निकाल लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हम मानते हैं, माना ए डी मध्यिका है, तो ये हमने लिख लिया कि ए डी माध्यिका है और इसलिए बिंदु डी के निर्देशांक, बिंदु डी के निर्देशांक, तो हमने बिंदु डी के निर्देशांक पहले हम निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे हमने हेडिंग डाल दी बिंदु डी के निर्देशांक। तो बिंदु डी के निर्देशांक कैसे मिलेंगे, तो ये बहुत ही सिंपल है। ये पहला पहला जोड़ दीजिए बटे दो कर दीजिए, तो तीन प्लस पाँच बटे दो, दूसरा और दूसरा जोड़ दीजिए बटे दो करिए, माइनस दो प्लस दो बटे दो, ये हमने कर दिया। तो देखिए कितना आता है, तो पाँच और तीन आठ बटे दो और प्लस दो माइनस दो कैंसिल, तो जीरो बटे दो। इसका मतलब ये होगा कि दो चौके आठ चार और ये आएगा जीरो, क्योंकि किसी भी संख्या जीरो के बटे में कोई भी संख्या हो तो जीरो ही आएगा। तो चार जीरो जो है इसके निर्देशांक आ चुके हैं। तो यहाँ पे लिख देते हैं चार जीरो, ये है बिंदु डी के निर्देशांक। अब हम त्रिभुज ए बी डी में बात करेंगे, फिर इसके बाद ए डी सी की बात करेंगे। तो हेडिंग डाल देते हैं त्रिभुज ए बी डी में। तो इस तरीके से हमने हेडिंग डाल दी ए बी डी में। अब यहाँ पे हमें क्षेत्रफल ज्ञात करना है, तो हमें X one Y one, X two Y two और एक्स थ्री बाई थ्री निकालना है। यहाँ से स्टार्ट हो जाते हैं, ये हो जाएगा एक्स वन चार और ये हो जाएगा वाई वन माइनस छः। चलिए अब एक्स टू देख लेते हैं, तो यहाँ पे बी आ जाता है, तो एक्स टू हो जाएगा तीन और बाई टू हो जाएगा माइनस दो, यहाँ पे हमने लिख दिया माइनस दो। इसके बाद बात करेंगे एक्स थ्री, तो एक्स थ्री ये देखिए डी की बात हो रही है, तो एक्स थ्री हो जाएगा चार और बाई थ्री हो जाएगा जीरो। तो हमने ये हमने लिख लिया। अब हम त्रिभुज ए बी डी का क्षेत्रफल निकालेंगे, इसलिए त्रिभुज ए बी डी का क्षेत्रफल, ए बी डी का क्षेत्रफल ये हमने यहाँ पे लिख दिया। तो त्रिभुज ए बी डी का क्षेत्रफल फॉर्मूला वही रहेगा, एक बटे दो और ब्रैकेट एक्स वन और यहाँ पे आएगा Y two minus Y three, इसके बाद आएगा प्लस एक्स टू, तो टू पर ख़त्म हुआ इसलिए थ्री माइनस वन हो जाएगा, और इसके बाद आएगा एक्स थ्री, तो थ्री के बाद क्या रह गया वन और टू, तो ये हो गया वन टू, इस तरीके से क्लोज कर दिया। फिर बराबर के नीचे बराबर एक्स एक बटे दो ज्यों का त्यों, एक्स वन देख लेते हैं कितना है चार और बाई टू कितना है माइनस दो, यहाँ पे हमने रख दिया माइनस दो, माइनस बाई थ्री कितना है जीरो, तो ये आएगा जीरो, प्लस एक्स टू देख लेते हैं कितना है, तो एक्स टू तीन है तो ये रख दिया तीन और बाई थ्री कितना है जीरो, ये रख दिया जीरो, माइनस बाई वन कितना है माइनस छः, लेकिन माइनस छः और माइनस फॉर्मूले में है और बाई वन कह रहा है माइनस छः उसका मान है, तो ये हो जाएगा प्लस छः, और प्लस एक्स थ्री कितना है, ये है चार, तो यहाँ पे हमने रख दिया चार, और वाई वन कितना है माइनस छः, तो यहाँ पे वाई वन हो गया माइनस छः, माइनस पहले से ही लगा है, और वाई टू है माइनस दो, तो ये हो जाएगा प्लस दो क्योंकि पहले से है। और आगे बढ़ते हैं, बराबर के नीचे बराबर एक बटे दो चार माइनस दो माइनस जीरो, तो माइनस जीरो का कोई मतलब नहीं, इसलिए बचेगा माइनस दो ओनली, प्लस जीरो का यहाँ कोई मतलब नहीं, तो छः तिया अट्ठारह, तो पहले तो हम इसी तरीके से लिखेंगे तीन और छः यहाँ पे हमने लिख दिया, प्लस चार, और यहाँ पे यदि बात की जाए तो माइनस छः प्लस दो है, तो यहाँ पे बचेगा माइनस चार, ब्रैकेट को किया बंद। आगे बढ़ते हैं, बराबर एक बटे दो चार दूनी आठ, लेकिन प्लस माइनस का माइनस, चार दूनी आठ, छः तिया अट्ठारह और प्लस माइनस का माइनस, चार चौके सोलह, ये हमने इस तरीके से किया। फिर बराबर के नीचे बराबर एक बटे दो, अब माइनस माइनस के जोड़ लेते हैं तो अठारह और सोलह कितने हुए चौबीस, और प्लस अठारह, माइनस माइनस के सबसे पहले आपको जोड़ लेना है तो माइनस चौबीस और प्लस अठारह। अब चौबीस में से अठारह जाएंगे तो आपको मिलेगा इस तरीके से एक बटे दो, तो यहाँ पे मिलेगा minus three, sorry minus six, पहले आएगा माइनस सिक्स फिर कैंसिल होगा तो थ्री आएगा, तो माइनस इसलिए आया क्योंकि चौबीस जो है वो बड़ी है, तो फिर माइनस सिक्स बटे दो तो दो दिया छः, तो आएगा माइनस थ्री, लेकिन क्षेत्रफल ऋणात्मक नहीं होता, इसलिए यहाँ पर आपको लिखना है चूंकि क्षेत्रफल ऋणात्मक नहीं होता या क्षेत्रफल धनात्मक होता है, इसलिए हम धनात्मक अब इस बार लिख देते हैं, क्षेत्रफल धनात्मक होता है, इसलिए त्रिभुज अगर बात की जाए तो ए बी डी का क्षेत्रफल, त्रिभुज ए बी डी का क्षेत्रफल, और ये ए बी डी का जो क्षेत्रफल है वो आएगा, वो आया है तीन वर्ग इकाई। क्षेत्रफल वर्ग इकाई में लिखा जाता है तो जो भी इकाई होगी उस पर वर्ग लग जाएगा तो वर्ग इकाई। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं कि ये जो एरिया आया है वो है तीन वर्ग इकाई। अब इसका क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे तो हेडिंग डलेगी त्रिभुज ए डी सी में। तो त्रिभुज ए डी सी में X one by one, X two by two, X three by three निकाल लेते हैं। तो एक्स वन होगा, यहाँ पे देखिए ए तो है ही, तो एक्स वन होगा चार और बाई वन हो जाएगा माइनस छः। इसके बाद एक्स टू निकालेंगे, एक्स टू ये रहा, चलिए देख लेते हैं कितना है, चार और बाई टू कितना हो जाएगा जीरो। इसके बाद एक्स थ्री यहाँ पे आ जाते हैं साइड में, ये देखिए एक्स थ्री है पाँच और बाई थ्री है आपका ये दो, इस तरीके से। अब हम त्रिभुज ए डी सी का क्षेत्रफल निकालेंगे, तो हम हेडिंग डाल देंगे त्रिभुज ए डी सी का क्षेत्रफल। तो हमने हेडिंग डाल दी त्रिभुज ए डी सी का क्षेत्रफल, और क्षेत्रफल का फॉर्मूला हमने लगा दिया एक बटे दो bracket x one by two minus y three, क्योंकि वन पे शुरू हुआ था तो टू और थ्री, फिर आएगा एक्स टू तो टू पे शुरू हुआ इसलिए थ्री वन, इस तरीके से, और इसके बाद एक्स थ्री तो थ्री पे ख़त्म हुआ है इसलिए वन और टू, ब्रैकेट को किया बंद। अब इसके मान रख देते हैं, तो एक बटे दो ज्यों का त्यों, एक्स वन का मान है चार तो यहाँ पे रख दिया चार, और बाई टू कितना है जीरो माइनस, ये सॉरी बाई थ्री है यहाँ पे, और बाई थ्री कितना है दो, तो यहाँ पे हमने रख दिया दो, प्लस एक्स टू कितना है चार, ये रख दिया चार, बाई थ्री कितना है दो, ये दो रख दिया, माइनस बाई वन कितना है माइनस सिक्स, लेकिन माइनस पहले से लगा है तो प्लस सिक्स हो जाएगा, प्लस एक्स थ्री देखिए कितना है पाँच, तो ये हो गया पाँच, और बाई वन कितना है माइनस सिक्स, तो यहाँ पे रखेंगे माइनस सिक्स, माइनस लगा है पहले से, और बाई टू देख लेते हैं कितना है जीरो, तो हमने रख दिया जीरो, ब्रैकेट को किया बंद। फिर आगे बढ़ते हैं, एक बटे दो चार, जीरो यहाँ पे कोई मतलब नहीं इसलिए माइनस दो ही बचेगा, क्योंकि जीरो घट ना जुड़ सकता है ना घट सकता है किसी भी संख्या में, तो प्लस चार और छः और दो कितने हो जाएंगे आठ, प्लस पाँच, और यहाँ पर भी जीरो नहीं घट पाएगा तो माइनस सिक्स ही रहेगा, और इसको ब्रैकेट को कर दिया बंद। आगे बढ़ते हैं, तो एक बटे दो और ये चार दूनी आठ माइनस आठ, आठ चौके बत्तीस और पंच छक्के तीस, माइनस का तीस आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, तो एक बटे दो यहाँ पर माइनस माइनस के जोड़ लें तो माइनस के अड़तीस आ जाएंगे और प्लस के आ जाते हैं बत्तीस, तो अड़तीस में से बत्तीस जाएंगे तो आपको मिलेगा माइनस छः, तो यहाँ पे गुणा कर देंगे छः एकम छः तो आएगा माइनस छः बटे दो, तो दो तिया छः इसलिए माइनस तीन आ जाएगा। और ये माइनस तीन जो आया है ये क्षेत्रफल ऋणात्मक आया है, लेकिन क्षेत्रफल हमेशा धनात्मक होता है, तो हम लिखेंगे क्षेत्रफल चूंकि हमेशा धनात्मक होता है इसलिए हमने लिखने के बाद लिखा है त्रिभुज एडीसी का क्षेत्रफल तीन वर्ग इकाई हो जाएगा। अब ये यहाँ पे देखिए एडीसी ये भी आया है तीन वर्ग इकाई, तो आप देख रहे हैं कि क्षेत्रफल बराबर बराबर है, तो टोटल इसका क्षेत्रफल होगा छः वर्ग इकाई, जिसको मध्यिका ने दो भागों में बांट दिया है। तो यही हमें सिद्ध करना था, तो हम लिखेंगे इसलिए त्रिभुज एबीडी का क्षेत्रफल बराबर है त्रिभुज एसीडी का क्षेत्रफल, यानी कि दोनों क्षेत्रफल ए बी डी का क्षेत्रफल जितना है उतना ही ए डी सी का क्षेत्रफल है। तो हम कह सकते हैं कि जो मध्यिका होती है वो माध्यिका किसी त्रिभुज के क्षेत्रफल को बराबर भागों में बांटती है। इसका मतलब ये है कि जो ये माध्यिका है किसी बड़े त्रिभुज के क्षेत्रफल को दो बराबर भागों में बांट देती है, और ये यहाँ पे प्रूव हो चुका है। तो ये हम लिख सकते हैं सिद्ध हुआ।
तो यहाँ पर अध्याय सात समाप्त होता है। Thank you.